Good morning friends. Friends, क्या आप यूरिन की समस्या से सफ़र कर रहे हैं? आपका यूरिन खांसते खांसते छूट जाता है, आप छींकते हैं तो सडनली आपका यूरिन पास हो जाता है। साथ ही साथ यदि आप बहुत ज़ोर से एकदम फ्रीली हंसने लगते हैं, लाफिंग लाफिंग करते हैं, तो भी आपको ऐसी समस्या होती है कि पेशाब आपका छूट जाता है थोड़ा सा या फिर यूरिन लीकेज हो जाता है। डियर फ्रेंड्स, ये एक ऐसी कंडीशन होती है जो बीमारी के साथ साथ ये बड़ी एम्बेरसिंग कंडीशन होती है। कई बार तो बॉडी से स्मेल भी आने लगती है, पार्ट से स्मेल आने लगती है। ये एक चांस होता है कि ये आगे चल के आपको UTI में भी कन्वर्ट हो जाए, जो क्योंकि ये एरिया आपका हमेशा वेट रहेगा और हमेशा यहाँ पे कंटामिनेशन रहता है। डियर फ्रेंड्स, आज हम इसी बारे में चर्चा करेंगे कि ये समस्या क्यों डेवलप होती है, क्या ये सामान्य सी बात है या फिर ये कोई बीमारी की वजह से हो रहा है, कोई बीमारी तो नहीं है या फिर ये कोई बड़ी बीमारी तो नहीं है। आज इसी बारे में जानकारी दूंगा, क्या इसके कारण होते हैं और इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे हम बच सकते हैं, इस बारे में मैं चर्चा करूंगा। डियर फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर संतोष पांडे, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका। डियर फ्रेंड्स, यूरिन का खांसते खांसते छूट जाना, छींकने में छूट जाना या फिर बहुत ज़ोर से जब हम हंसते हैं तो छूट जाती है, ये एक बड़ी ही एम्बेरसिंग कंडीशन होती है। स्टडीज़ कहती हैं कि ये पुरुषों की अपेक्षा माताओं में ज़्यादा देखने को मिलती है। डियर फ्रेंड्स, ऐसी माताएं बहनें जो बहुत ओबेसिटी हैं, बहुत मोटी हैं, उनमें भी ये समस्या देखने को मिलती है। एक रिसर्च कहती है कि चूँकि हमारी किडनियों का काम होता है यूरिन का बनाने का, और पेशाब की जो थैली होती है उसमें यूरिन स्टोरेज रहता है, स्टोर होता है। एक एक एडिक्वेट अमाउंट जब फिल होता है पेशाब की थैली में तो हमें ब्रेन में सिग्नल जाता है, हम यूरिन को अर्ज करते हैं। इस समय तक जो एडिक्वेट अमाउंट या फिर यूरिन को पेशाब की थैली होल्ड करती है, इसमें तमाम मांसपेशियों का इन्वॉल्व होता है, इन्वॉल्वमेंट होता है, जिससे यूरिन होल्ड रहती है। किसी कारण से यही जो मांसपेशियाँ हैं उसमें वीकनेस आ जाए, कमजोरी आ जाए या फिर उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाए, पावर कम हो जाए, तो ऐसी समस्या देखने को मिलती है। ऐसे पेशेंट जो बहुत लंबे समय से खांसी करते रहते हैं, बहुत लॉन्ग टर्म में कॉफ आ रहा है, उनमें भी ये समस्या डेवलप हो जाती है। ऐसे पेशेंट जो कुछ कुछ दवाइयाँ होती हैं जिनकी जिनके साइड इफ़ेक्ट भी ऐसे होते हैं, बेसिकली एसी इनहिबिटर्स वगैरह जो मेडिसिन होती हैं उनमें भी, उनकी वजह से भी ये समस्या डेवलप होती है। स्टडीज़ कहती है कि प्रेगनेंसी के समय ये सम, ये समस्या होना आम बात है या फिर कॉमनली देखने को मिलती है। ऐसे पेशेंट जो फिजिकली बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, सेक्सुअली बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, उनमें भी ये समस्या देखने को मिलती है। यदि इसे ठीक करने की बात करें या फिर दवाइयों की बात करें, डियर फ्रेंड्स, होम्योपैथी इसमें बहुत अच्छा वर्क करती है, बहुत अच्छा इसका रोल है। टॉप दवाइयाँ होती हैं जो बगैर साइड इफ़ेक्ट के अच्छा और जल्दी आपको परमानेंटली रिजल्ट देती हैं। जिन दवाइयों का मैं आपसे जिक्र कर रहा हूँ, डिस्कशन कर रहा हूँ, इन दवाइयों ये बेहद ही ट्रस्टेड मेडिसिन है। मैं खुद अपनी क्लिनिक पे यूज़ करके तमाम पेशेंट इस पर ठीक किया हुआ है। डियर फ्रेंड्स, ऐसी कंडीशन में सबसे पहली मेडिसिन आती है सिकल कॉर। सिकल कॉर बहुत टॉप ग्रेड मेडिसिन होती है। ये उस कंडीशन में देते हैं जब आपकी खांसते समय या फिर छींकते समय यूरिन छूट जा रही है या हंसने में यूरिन छूट जा रही है। वह ऐसा इसलिए हो रहा है कि हमारे पेशाब की थैलियों की जो स्ट्रेंथ देने की मांसपेशियां हैं वो वीक हो जा रही हैं, कमज़ोर हो गई हैं, तो उस कंडीशन के लिए सिकल कॉर मेडिसिन देते हैं। ये मांसपेशियों को पावर देती है, स्ट्रेंथ देती है, ताकत देती है, जिससे हमारी समस्या ठीक हो जाती है। इस मेडिसिन की 30 पोटेंसी यूज़ करिए, सुबह दोपहर शाम 3 बार 4-4 बूंदें। कुछ समय लेने के बाद, मीन्स 10 से 15 दिन लेने के बाद यदि आपकी समस्या में कम आराम आ रहा है तो इसकी पोटेंसी को इंक्रीज़ किया जाता है, 200 से लेके 1 एम तक इसको ले जाते हैं। फ्रीक्वेंसी डिपेंड करता है जैसे आप पोटेंसी ले रहे हैं। नेक्स्ट मेडिसिन होती है Causticum. डियर फ्रेंड्स, यूरिन का खांसते समय छींक छूट जाना या छींकते समय छूट जाने की बहुत ही अच्छी मेडिसिन या फिर मैं कहूँ मेन मेडिसिन जो होती है वो Causticum होती है। Causticum मेडिसिन की 30 पोटेंसी की 4-4 बूंदें सुबह दोपहर शाम 3 बार लीजिए, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। समय के साथ इसकी इस मेडिसिन की भी पोटेंसी इंक्रीज़ करी जाती है। लास्ट मेडिसिन होती है Staphysagria. डियर फ्रेंड्स, ऐसे पेशेंट जिनको कोई सर्जरी हुई और सर्जरी के बाद से ऐसी समस्या डेवलप हो गई या फिर किसी कारण से उनको पेशाब की नली डाली गई, उनमें ये समस्या डेवलप हो गई उसके बाद से, या फिर ऐसे पेशेंट जो न्यूली मैरिड हैं उनमें ये समस्या डेवलप हो रही है, तो उस कंडीशन की Staphysagria मेडिसिन है। Staphysagria मेडिसिन की 30 पोटेंसी के 4-4 बूंदे सुबह दोपहर शाम 3 बार लीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट पाएंगे। डियर फ्रेंड्स, ये बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है, खुद फ़ायदा लीजिए, लोगों के साथ शेयर करिए, उनको भी फ़ायदा दिलाइए। जिनको ये समस्या है उनको ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you, thanks for watching.